भारत सरकार में बिना परीक्षा नौकरी करने का मौका आपको मिल रहा है। जी हाँ, इसके लिए आपको 19 नवंबर से पहले अप्लाई करना है। अगर आप ग्रेजुएट हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और सैलरी आपको साठ हज़ार रुपये तक मिलेगी। तो कैसे आपको इसके लिए अप्लाई करना है और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इसके लिए क्या क्या है, ये जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और सेव जरूर कर लें। देखिए, दरअसल मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स की तरफ से ये वैकेंसी निकाली गई है आईटीपीओ में, यानी कि भारत ट्रेड प्रमोशन ऑर्गेनाइजेशन में ये वैकेंसी निकली है विभिन्न पदों पर। अगर आपकी उम्र बत्तीस साल है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और ये सारा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है जो मैंने यहाँ लगा दिया है, तो इसे अच्छे से पढ़ लीजिए और कैसे अप्लाई करना ये देखिए। आपको इस वेबसाइट पर चले जाना है और फिर यहाँ पर तीन लाइंस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पर करियर्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। फिर करंट ओपनिंग्स पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद आप अगर मोबाइल में खोल रहे हैं तो उसे डेस्कटॉप साइट पे आप सेट कर लीजिएगा और जो फोर्थ नंबर की वैकेंसी आपको दिख रही है उस पर आपको क्लिक करना है व्यू पर। उसके बाद यहाँ पर डाउनलोड पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने इसका नोटिफिकेशन आ जाएगा और साथ ही इसके एक फॉर्म है, इस फॉर्म को आपको फिल करना है और फिल करने के बाद आपको इस पते पर इसे पोस्ट कर देना है। इसके बाद आपके पास इंटरव्यू के लिए कोई ना कोई मैसेज जरूर आ जाएगा। तो जल्दी से जाइए, अप्लाई करिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और मुझे यानी रोमिता को फॉलो कीजिए।